या तो इंडिया में जॉब्स की कमी है या फिर हमारे अंदर स्किल्स की कमी है। अगर इंडिया में जॉब्स की कमी होती तो जो आज के टाइम में Canada Work Visa की जो इतनी डिमांड है वो सिर्फ इंडिया में ही होती। बट मैं कमेंट सेक्शन में देखता हूँ नेपाल, भूटान, पाकिस्तान और इवन यू ए ई जैसी कंट्रीज से भी मेरे व्यूअर्स के कमेंट्स आते हैं कि हम कनाडा का Work Permit कैसे ले सकते हैं, ठीक है। या फिर दूसरा हो सकता है कि हमारे अंदर स्किल्स की कमी हो। गाइस, इंडियंस में स्किल्स की कमी मुझे नहीं लगता कि इंडियंस में स्किल्स की कमी है। अगर इंडिया में स्किल्स की कमी होती तो गूगल के जो सी ई ओ हैं सुंदर पिचाई जी, बिल्कुल वो भी इंडिया से ही हैं। सत्या नडेला जी, वो भी इंडिया से हैं, जो माइक्रोसॉफ्ट के सी ई ओ हैं। तो जो यू के के प्रेसिडेंट हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं ऋषि जी, वो भी इंडिया से हैं। अगर स्किल्स की कमी होती तो शायद जितनी भी यू के, यू एस, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा में कंपनीज हैं उसमें इंडियंस काम ना करते। सो गाइस, कहीं ना कहीं कमी तो स्किल्स की भी नहीं है। या फिर मैं यूँ कहूँ कि आज के टाइम में हमारी एक्सपेक्टेशंस बढ़ चुकी हैं, हमारे खर्चे बढ़ चुके हैं। हम भी चाहते हैं कि हम भी महंगी महंगी गाड़ियों में घूमें, लग्जरियस लाइफ जिएं। या तो ये हो सकता है कि आज हमारी सैलरी अगर बीस, पच्चीस, पचास है तो हम चाहते हैं लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख तक हम कमाएं आ, कम से कम टाइम में, जो कि यहाँ पॉसिबल नहीं है और हम Work Permit के लिए कनाडा का रास्ता देखते हैं। या फिर यूँ समझा जाए कि हमारी स्किल्स की वैल्यू, हमारी एजुकेशन की वैल्यू यहाँ नहीं पड़ रही। जी बिल्कुल, इतना पढ़ने के बाद भी हम दस, बारह, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस हज़ार तक ही पहुँचते हैं और सालों साल मेहनत करने के बाद हम सत्तर, अस्सी, नब्बे और एक लाख तक पहुंचते हैं, जो कि इंडियन स्टूडेंट्स ट्वेल्थ पास करने के बाद कनाडा पढ़ने जाते हैं, दो साल का डिप्लोमा या तीन साल की, तीन या चार साल की बैचलर्स करते हैं और उसके बाद वो लाखों अर्न करते हैं, ठीक है। या तो ये हो सकता है अगर इंडिया में आपका कोई भी छोटा या बड़ा जैसा भी बिजनेस हो, आप हायरिंग निकालते हैं, मुझे बैचलर्स पास या मास्टर पास कैंडिडेट चाहिए, मेक श्योर अगर उसके पास एक साल या दो साल या मैक्सिमम जितना भी एक्सपीरियंस हो सके उस कैंडिडेट को फर्स्ट कम फर्स्ट सिलेक्शन के बेस पे डिसीजन दिया जाएगा। तो गाइस, अगर आप इंडिया में अपने लिए ऐसी रिक्वायरमेंट्स रखते हैं तो आप खुद सोचिए, अगर आपको कनाडा का work visa चाहिए, क्या हमारे अंदर कुछ स्किल्स हैं? मेरे कहने का मतलब है कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्किल्स।
Guys, आप सिर्फ इंडिया से या पर्टिकुलर किसी चंडीगढ़, दिल्ली, मुंबई इन सिटी से नहीं अप्लाई कर रहे। There are number of peoples, thousands, lakhs और इवन सी आर में वो लोग होंगे ऑल अराउंड the world जो कनाडा का Work Permit चाहते हैं। और शायद हो सकता है उनके पास वो वेल क्वालिफाइड हों, वेल एक्सपीरियंस्ड हों, उनके पास जो स्किल्स हों वो ऐसे स्किल्स हों और हमारे हम उनके बिल्कुल आसपास ना हों। फर्स्ट ऑफ ऑल हम हमें अपने आप को इम्प्रूव करना पड़ेगा, हमें आप हमें देखना पड़ेगा कि हमारे अंदर क्या क्या क्वालिटीज़ हैं जो दूसरे पर्सन में नहीं है, और अगर वो दूसरे पर्सन में नहीं है so this is the reason कि कनाडा का जो एम्प्लॉयर है वो मुझे सेलेक्ट करे रादर देन किसी और पर्सन को। सो गाइज, इस वीडियो को बनाने का मेरा एक सिंपल सा मकसद ये है ताकि मैं आपको अवेयर कर सकूं क्या वाकई ही अगर हमें कनाडा का वर्क वीज़ा चाहिए इंडिया से कितना पॉसिबल है, कितने परसेंट चांसेस हैं हंड्रेड एप्लीकेशन अगर अप्लाई होती हैं, कितने एप्लीकेशंस जो हैं वो अप्रूव होती हैं इंडिया से, ठीक है। या फिर अगर इंडिया से एप्लीकेशंस, अगर इंडिया से वर्क वीज़ा नहीं लगता तो हम वर्क वीज़ा कैसे लगा सकते हैं? क्या हमें इसके लिए कनाडा जाना पड़ेगा? क्या इसके लिए हमें कोई और रास्ता ऑप्ट करना पड़ेगा? सो, मैं अपनी हर वीडियो में मैं आपको लाइव चेक करके दिखाता हूँ, वो भी कनाडा की ऑथोराइज्ड साइट पे, जो एम्प्लॉयर कहते हैं कि अगर आपको कनाडा का वर्क वीज़ा चाहिए तो आपके पास या तो कनाडा की सिटीजनशिप हो, आप वहाँ पर परमानेंट रेजिडेंट हो, या फिर आपके पास टेम्परेरी रेजिडेंट वीज़ा होगा। इस सो आप खुद सोचिए, अगर एक ऑथेंटिक साइट ये आपको कह रही है तो उसके बाद भी मुझे नंबर ऑफ कमेंट्स मिलते हैं कि हम कनाडा का वर्क वीज़ा कैसे ले सकते हैं। गाइस, पहले अपने प्रोफाइल को बिल्ड कीजिए, मैं ये कहूँगा। प्रोफाइल को बिल्ड करने के बाद अगर आप इंडिया से कनाडा का वर्क वीज़ा अप्लाई करते हैं, बहुत कम चांसेस हैं गाइस, बहुत कम। बिल्कुल मैं ये वीडियो इस वीडियो के थ्रू आपको एक रियलिटी बताना चाहता हूँ कि अगर आप इंडिया से कनाडा का वर्क वीज़ा अप्लाई करते हैं, मैं ये नहीं कहूँगा बिल्कुल भी नहीं लगता, but chances are very low. आपको बहुत सारे एजेंट्स मिलेंगे जो आपसे लाखों रुपए ले लेंगे और उसके बाद आपको पता है क्या होता है गाइस। सो सबसे पहले आप नॉलेज गेन कीजिए कि वाकई में इंडिया से वीज़ा लग सकता है कि नहीं लग सकता, कितने परसेंट चांसेस हैं, और अगर इंडिया से वीज़ा नहीं लग सकता तो हमें क्या करना पड़ेगा। तो गाइज़ आशा करता हूँ आप समझ चुके होंगे मेरे कहने का मतलब क्या है, और यही मतलब मैं आपको वीडियोस के थ्रू लाइव जो चेक करके बताता हूँ जो कनाडा की साइट्स हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप समझ चुके होंगे। आ, मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much.